namastecar और आज हम खड़े हैं ब्रिटिश लग्जरी एसयूवी के सामने, जिसका नाम है Rolls Royce Cullinan. 2018 में लॉन्च हुई थी और ये फर्स्ट जनरेशन वेरिएंट आप देख रहे हैं। सिर्फ पेट्रोल में एक ही मॉडल आता है जिसकी कीमत है एक्स शोरूम सेवन करोड़ रुपीस, जो बनाती है इसको दुनिया की सबसे महँगी एसयूवी। जाइल्स टेलर ने डिज़ाइन की है कलिनन। रोल्स रॉयस की पहली एसयूवी और पहली ऑल व्हील ड्राइव व्हीकल है कलिनन। सैक्सॉन वॉरियर से इंस्पायर्ड फेस है कलिनन का। बुकिंग के बाद लगभग सिक्स से एट मंथ्स लगते हैं डिलीवरी में। कार का नाम 3100 कैरेट कलिनन डायमंड से लिया गया है, जो दुनिया का सबसे बड़ा जेम क्वालिटी रफ डायमंड है, जिसे साउथ अफ्रीका के कलिनन शहर में डिस्कवर किया गया था। कस्टमर्स के कहने पे बनाई है रोल्स रॉयस ने कलिनन। एफर्टलेस एवरीवेयर टैगलाइन है कलिनन की, मतलब कि आसानी से हर जगह। फ्रंट और रियर स्किड प्लेट्स मिलेंगी, फ्रंट सेंसर्स हैं, और ये है हैंड पॉलिश्ड स्टेनलेस स्टील से बनी पैंथियन ग्रिल, रोल्स रॉयस का लोगो, फ्रंट कैमरा, और ये वर्ल्ड फेमस सिल्वर फिनिश में spirit of ecstasy logo. Gold plated का भी ऑप्शन है। और ये पावरफुल लेज़र हेडलाइट डीआरएल के साथ। यहाँ पर भी रोल्स रॉयस का लोगो है। बोनेट पे मैट सिल्वर फिनिश का भी ऑप्शन है। रेन सेंसिंग वाइपर्स हैं। और ये sunroof, shark fin antenna. 5.3 metre length है, 1.8 मीटर हाइट है, 2700 केजी कर्ब वेट है, 13 मीटर टर्निंग रेडियस है, 540 एमएम तक पानी में जा सकती है कलिनन। एसयूवी सेक्टर में पहली थ्री बॉक्स कार है कलिनन। फ्रंट इंजन और permanent all wheel drive SUV है Rolls Royce Cullinan. और ये 22 इंच के part polished shadow alloy wheel. Six और डिज़ाइंस के ऑप्शंस हैं। 21 इंच अलॉयस का भी ऑप्शन है। आगे और पीछे डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे। बॉडी कलर्ड व्हील सेंटर है।
स्टेनलेस स्टील डोर हैंडल हैं, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल आउटसाइड मिरर्स हैं कैमरा के साथ। और ये साइड इंडिकेटर रोल्स रॉयस के लोगों के साथ। ये रेड कलर आप देख रहे हैं, black, gold, green, blue, silver, white, purple और ग्रे कलर को मिला के 70 कलर्स के ऑप्शंस मिलेंगे। रोल्स रॉयस के आर्किटेक्चर ऑफ लग्जरी प्लेटफॉर्म पर बनी है कलिनन, जिस पे फैंटम 8 भी बनी है। एल्यूमिनियम स्पेस फ्रेम चैसी है कलिनन की। इंग्लैंड के गुडवुड शहर में असेंबली होती है कलिनन की। और ये डबल कोच लाइन, इसमें भी कई कलर्स के ऑप्शंस मिलेंगे। और यहाँ से भरेंगे petrol. Octane grade 95 fuel use करती है कलिनन। रियर स्पॉइलर है, इसी के अंदर रियर वाइपर मिलेगा। रोल्स रॉयस का लोगो, रियर कैमरा और ये डिज़ाइनर रियर लाइट। सेंटर में ज्वेलरी की नैरो स्ट्रिप है। मेटल एग्जॉस्ट पाइप्स हैं। Scottish Highlands, Arabian deserts, Austrian mountains, USA के लैंडस्केप्स को मिला के तीन कॉन्टिनेंट्स और 19,300 किलोमीटर डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग करके बनाई है रोल्स रॉयस ने कलिनन। आगे डबल विशबोन एक्सल मिलेंगे और पीछे फाइव लिंक एक्सल मिलेंगे। सेल्फ लेवलिंग एयर सस्पेंशन और इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल्ड डैम्पर्स हैं आगे पीछे। Electrically actuated active anti roll bars हैं कलिनन में। द फ्लैग बियरर सिस्टम है जो आगे की रोड स्कैन करेगा और सस्पेंशन प्रोएक्टिवली एडजस्ट करेगा बेहतर राइड क्वालिटी के लिए। ये सिस्टम 100 किलोमीटर पर आवर तक की स्पीड में काम करेगा। शानदार मोबिलिटी और हाई स्पीड स्टेबिलिटी के लिए फोर व्हील स्टीयरिंग सिस्टम है कलिनन में। हर टरेन पे बेहतरीन राइड एक्सपीरियंस के लिए Rolls Royce magic carpet ride है।
ऑफ रोडिंग के लिए एवरीवेयर ड्राइव मोड बटन है कलिनन में। सेल्फ लेवलिंग एयर सस्पेंशन है। Alertness assistant, four camera system है, panoramic view, all round visibility और हेलीकॉप्टर व्यू के साथ। इंटीरियर में door pocket, armrest, seat body, door, seat insert, seat inner, pillar और सीट बेल्ट्स में कई कलर्स और कस्टमाइजेशंस के ऑप्शंस मिलेंगे। सेफ्टी के अंदर eight airbags, ABS, EBD, stability control, traction control, night vision, vision assist, day time और नाइट टाइम वाइल्ड लाइफ और pedestrian warning, collision warning, cross traffic warning, lane departure और लेन चेंज वार्निंग जैसे फीचर्स मिलेंगे। चार साल अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी रोल्स रॉयस देती है कलिनन पे। टेल लाइट में भी रोल्स रॉयस का मोनोग्राम है। लग्जरी, परफॉर्मेंस और यूजेबिलिटी का परफेक्ट मिक्स है Cullinan. High mount stop lamp. अपनी लाइफस्टाइल के हिसाब से व्यूइंग सुइट और रिक्रिएशन मॉड्यूल को मिला के कई सारे बीस्पोक फीचर्स आप फिट करवा सकते हैं कलिनन में। लॉन्च के टाइम 2018 की सबसे ज़्यादा एंटिसिपेटेड कार रही है Rolls Royce Cullinan. Luxury off road travelling के लिए बनाई है रोल्स रॉयस ने कलिनन। अब तक की सबसे प्रैक्टिकल रोल्स रॉयस भी है कलिनन। ये सबसे वर्सेटाइल, फैमिली ओरिएंटेड और fun to drive super luxury SUV available है आज मार्केट में। आइए बूट ओपन करके देखते हैं। दो सेक्शन में खुलने वाला टेल गेट है जिसे रोल्स रॉयस कहती है द क्लैस्प, और यहाँ आपको मिलेगी 600 लीटर की boot space. Rear seats fold करने पर 1930 लीटर की स्पेस बन जाएगी। यहाँ लाइट दी गई है। ये सीट्स फोल्ड करने का बटन, यहाँ पर भी लाइट है। ये सीट फोल्ड करने का बटन है। पार्सल ट्रे। बूट में दो छोटी लेदर सीट्स और कॉकटेल टेबल का भी ऑप्शन है। ये फोल्ड करने का बटन, यहाँ पर थोड़ी स्पेस दी गई है।
और वन टच से क्लोज हो जाएगा बूट, द क्लैस्प। आइए पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोल कर देखते हैं। रियर डोर में अम्ब्रेला मिलेगा जो अभी इसमें नहीं है। डोर के साइड में आएगा अम्ब्रेला। और ये U S B C charging port है। और ये सीट फोल्ड करने के बटन। फोल्डेबल रियर सीट्स हैं जो फर्स्ट टाइम रोल्स रॉयस में यूज़ हुई हैं। और ये बन गया flat load area. Stylish door handle stainless steel में। ये स्टैंडर्ड स्पीकर्स हैं, रोल्स रॉयस बीस्पोक ऑडियो का भी ऑप्शन है। ये वुड फिनिश, ये पावर विंडो का बटन और ये स्कफ प्लेट, इसमें भी कई ऑप्शंस मिलेंगे। और ये ब्लैक कारपेट, एट और कलर्स के ऑप्शंस हैं। लैम्स वूल और लेदर फुटमैट्स का भी ऑप्शन मिलेगा। और ये फ्लोर एसी वेंट्स। और ये है brown leather upholstery, blue, red, grey, black, purple, white, pink और येलो कलर को मिला के 41 कलर्स के ऑप्शंस मिलेंगे। ये हैं लाउंज सीट्स, दो इंडिविजुअल सीट्स का भी ऑप्शन है जिसके बीच में फिक्स्ड सेंटर कंसोल होगा फ्रिज के साथ। और ये star lit headliner, shooting star headliner का भी ऑप्शन है। सनरूफ है और ये आर्मरेस्ट, थोड़ी स्पेस है यहाँ पे। और ये दो ग्लास होल्डर। आगे पीछे हीटेड और वेंटिलेटेड सीट्स मिलेंगी। फ्रंट रियर सेंटर आर्मरेस्ट और फ्रंट डोर आर्मरेस्ट भी हीटेड मिलेंगे।
और ये चार्जिंग पोर्ट है, उसके ऊपर सीडी चेंजर है, दो ऑक्स के पोर्ट्स हैं। और ये एसी के कंट्रोल, सीट वेंटिलेशन का बटन है, स्टाइलिश एसी वेंट और ये टेबल। और ये है 12 इंच का टच स्क्रीन मॉनिटर, सपोर्ट करेगा ब्लू रे, डिजिटल टीवी और कई music options. Media, radio, communication, navigation, my vehicle settings, FM, radio, aux, CD, DVD, Blu-ray. और यहाँ काफ़ी बड़ी रीडिंग लाइट्स हैं। और ऐसा दिखता है डैशबोर्ड। डैशबोर्ड के बीच में ओपन पोर ब्लैकवुड वीनर है। नाइन और वीनर्स के ऑप्शंस मिलेंगे। पॉकेट दी गई हैं सीट्स के पीछे। और यहाँ पीछे साइड में बटन दिया गया है डोर को क्लोज करने के लिए। प्रेस करके रखना पड़ेगा डोर को क्लोज करने के लिए। आइए ड्राइवर साइड डोर खोलकर देखते हैं। ऐसे दिखता है ड्राइवर साइड डोर। कलिनन अपने आप 40 एम mm नीचे हो जाती है आसानी से चढ़ने के लिए। स्टैंडर्ड स्पीकर्स हैं, साइड में थोड़ी स्पेस है यहाँ। ये पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं, ओ आर वी एम के कंट्रोल्स हैं, बूट खोलने का बटन है, ये सीट वेंटिलेशन के बटन्स हैं, मसाज का बटन है, दो मेमोरी सीट के फंक्शंस मिलेंगे।
ये टायर प्रेशर इंफॉर्मेशन और कार की इंफॉर्मेशन है। और ये हैं iconic Rolls Royce coach doors, जिनको सुसाइड डोर भी कहा जाता है। और सॉफ्ट डोर क्लोज है। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल मिलेंगी आगे की दोनों सीट्स। मसाज फंक्शन भी मिलेगा आगे की दोनों सीट्स में। रोल्स रॉयस का मोनोग्राम हेडरेस्ट पे। काफ़ी कमांडिंग पोजीशन में सीट्स हैं। और ये पेडल्स, इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक, ये लाइट के कंट्रोल्स हैं, इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन है, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल हीटेड स्टीयरिंग मिलेगा। काफ़ी पावरफुल हॉर्न है, हीटेड आर्मरेस्ट है, इसके अंदर भी काफ़ी स्पेस है, लाइट दी गई है, दो यूएसबी चार्जिंग पोर्ट्स हैं। और ये off road button, hill descent control button और air suspension height adjustment controls हैं। पार्किंग असिस्टेंस का भी बटन है। और ये स्पिरिट ऑफ एक्सटेसी कंट्रोलर, ये इंफोटेनमेंट कंट्रोल करेगा। यहाँ रीडिंग लाइट्स दी गई हैं, इमरजेंसी एसओएस बटन है। और ये है industry leading panoramic glass roof. यहाँ दो ग्लास होल्डर्स हैं। और ये है four zone automatic climate control AC. Seat ventilation heating के बटन्स हैं, हीटेड स्टीयरिंग का भी बटन है।
और ये इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स हैं। और ये है टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट, सपोर्ट करेगा वाईफाई हॉटस्पॉट, नेविगेशन और कई entertainment systems. Vehicle settings, map, vehicle status, settings, tyre pressure monitor, navigation, communication, media, radio, notifications, my vehicle applications, कई सारे फीचर्स हैं इंफोटेनमेंट में। ये spirit of ecstasy controller, driver profile, vehicle status, driver information, handbook और ये इन्हेंस्ड क्लॉक फेस, इंडल्ज और टेक्निकल बीस्पोक क्लॉक का भी ऑप्शन है। और ये लॉकेबल ग्लो बॉक्स लाइट के साथ, डैशबोर्ड की finish, H D head up display है जो आप देख रहे हैं आगे। स्प्लिट स्क्रीन का भी ऑप्शन है इंफोटेनमेंट में। और ये फ्रंट कैमरा, हेलीकॉप्टर व्यू का भी ऑप्शन है कैमरा में। यहाँ भी थोड़ी स्पेस दी गई है। और ये passenger side vanity mirror light के साथ, रियर व्यू मिरर और ये driver side vanity mirror light के साथ। स्टीयरिंग में भी कई कलर्स और वीनर्स के ऑप्शंस हैं। और ये एक्टिव क्रूज कंट्रोल और ये वॉल्यूम के कंट्रोल्स हैं, फ़ोन के कंट्रोल, वॉइस कंट्रोल और ये वाइपर के कंट्रोल्स हैं। और ये है जेड एफ का eight H P eight speed automatic transmission और ये लाइट के कंट्रोल्स हैं। और ये है स्टाइलिश इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो दिखाएगा RPM meter, speedometer, fuel level, coolant temperature, trip meter, outside temperature, time और कई warning lights. Gear shift indicator भी दिखाएगा।
कार ऑफ करते ही क्लोज हो जाएगा इंफोटेनमेंट की स्क्रीन कुछ इस टाइप से, और यहाँ टच करते ही ऑटोमेटिक डोर क्लोज हो जाएगा। आइए बोनेट खोलते हैं और देखते हैं पेट्रोल इंजन। तो ये है 6800 CC V twelve forty eight valves direct injection BMW N seventy four B sixty eight twin turbocharged petrol engine. 563 horse power है, 850 एन एम टॉर्क है। ज़ीरो से हंड्रेड की स्पीड पकड़ेगी 5.2 सेकंड्स में और 250 किलोमीटर पर आवर की लिमिटेड टॉप स्पीड है और लगभग 8 का एवरेज मिलेगा 100 लीटर के फ्यूल टैंक से। ये 6750 सीसी वी ट्वेल्व इंजन है जिसका कोड नेम है BMW N seventy four B sixty eight engine. Rolls Royce engine oil, 563 horse power है और 850 एन एम टॉर्क है। 8 का एवरेज मिलेगा इस पेट्रोल इंजन से। यही इंजन फैंटम 8 में भी यूज़ होता है। तो कैसी लगी आपको Rolls Royce Cullinan, हमें कमेंट्स में बताइए। Thank you.